नमस्कार, मैं हूँ जूली, आप इस वक्त देख रहे हैं The India Top. बड़ी खबर इस वक्त बिहार से सामने आ रही है। दरअसल बिहार सरकार ने अब अनलॉक सेवन लागू करने का फैसला लिया है। आपको बता दें कि अनलॉक छः की समय सीमा खत्म होने वाली थी, जिसको लेकर गुरुवार को nitish kumar ने एक बैठक बुलाई, जिसमें कोरोना की स्थिति की समीक्षा की गई और उसके बाद अनलॉक सेवन के नियमों पर चर्चा करते हुए अनलॉक सेवन लागू करने का फैसला लिया गया है। इस फैसले में ये कहा गया है कि अब बिहार में छोटे बच्चों के स्कूल और आंगनबाड़ी केंद्रों को खोल दिया जाएगा। आपको बता दें कि अनलॉक छः में भी कई सारी सुविधाओं में ढील दी गई थी, कई सारी सुविधाओं में छूट दी गई थी, लेकिन छोटे बच्चों के स्कूलों को और आंगनबाड़ी केंद्रों को अभी भी बंद रखा गया था, लेकिन अब उन्हें खोलने का आदेश दे दिया गया है। इसके साथ ही अनलॉक छः में ये आदेश दिए गए थे कि सार्वजनिक कार्यक्रम जो है उनसे प्रतिबंध हटा लिया जाए, तो उस आदेश में भी कोई बदलाव नहीं किया गया है। अगर पूरे तरीके से देखें तो अनलॉक छः के नियम अभी भी लागू रहेंगे और उसके अलावा कुछ अतिरिक्त सुविधाओं में भी छूट दी गई है, जिसके तहत अब छोटे बच्चों के स्कूल और आंगनबाड़ी केंद्रों को खोलने का फैसला लिया गया है। आपको बता दें कि अनलॉक सेवन छब्बीस सितंबर से लेकर के पंद्रह नवंबर तक लागू रहेगा। इस बात की जानकारी खुद बिहार के मुख्यमंत्री nitish kumar ने ट्वीट करके दी है। मुख्यमंत्री ने अपने ट्वीट में लिखा है, कोरोना महामारी संबंधित प्रतिबंधों के सकारात्मक परिणाम आए हैं। आज स्थिति की समीक्षा कर 15 नवंबर 2021 तक सभी आंगनबाड़ी केंद्र एवं छोटे बच्चों के विद्यालय को खोलने का निर्णय लिया गया है। मुख्यमंत्री अपने अगले ट्वीट में लिखते हैं, आगामी त्योहारों के दौरान जुलूस तथा भीड़ प्रबंधन हेतु जिला प्रशासन आदेश निर्गत करें। कोरोना संक्रमण के ज़्यादा मामले वाले राज्यों से आने वाले यात्रियों की अनिवार्य कोविड जांच कराई जाएगी। सभी पात्र व्यक्तियों का टीकाकरण कराया जाएगा। पूर्व के शेष निर्णय जारी रहेंगे। अभी भी कोविड अनुकूल व्यवहार और सावधानी जरूरी है। गौरतलब है कि बिहार में कल अनलॉक छः की समय अवधि पूरी होने वाली है। मियाद पूरी होने को लेकर बिहार के मुख्यमंत्री ने गुरुवार को मुख्य सचिव त्रिपुरारी शरण ने सभी जिलाधिकारियों से फीडबैक लिया और शुक्रवार को आपदा प्रबंधन समूह की बैठक की। मुख्य सचिव ने जिलाधिकारियों से उनके क्षेत्र में कोरोना संक्रमण की स्थिति, टीकाकरण की प्रगति के साथ बाजार, मॉल, दुकानें और भीड़-भाड़ के नियंत्रण को लेकर किए जाने वाले उपायों पर विस्तृत चर्चा की। जिलों की ओर से मुख्य सचिव को जानकारी दी गई कि राज्य में कोरोना संक्रमण में काफ़ी नियंत्रण आया है और काफ़ी कमी देखने को मिली है। इक्का दुक्का नए मामलों को छोड़कर अमूमन सभी जिलों में ऐसी ही जानकारी मिली है। तो कोरोना के मामलों में सुधार होने के बाद अब ये फैसला लिया गया है कि बिहार में छोटे बच्चों के स्कूल और आंगनबाड़ी केंद्रों को खोल दिया जाएगा, क्योंकि कोरोना के मामलों में लगातार गिरावट देखने को मिल रही है और धीरे-धीरे अब सब कुछ नॉर्मल होने को चल पड़ा है। आपको बता दें कि अब बिहार में त्योहारों के मौसम आने वाले हैं, दशहरा आने वाला है, छठ महापर्व, दीपावली, ऐसे में भीड़ भाड़ इकट्ठा होने की आशंका बढ़ जाती है। तो बिहार सरकार ने निर्देश दिया है कि अभी भी भीड़ भाड़ से बचें, कोरोना सम, संगत बिहेवियर का पालन करें, क्योंकि कोरोना अभी भी पूरी तरीके से गया नहीं है, तो सावधानी बरतने की ज़रूरत अभी भी बनी हुई है।
इसी तरीके की और भी कई खबरें हैं जो हम आप तक पहुंचा रहे हैं। अगर आप उन खबरों को देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगर ये वीडियो हमारे फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।